महाराष्ट्र के बीजेपी विधायक राम कदम ने शुक्रवार को बॉलीवुड अभिनेत्री सोनाली बेंद्रे को ट्वीट पर श्रद्धांजलि दे दी थी, जबकि वे कैंसर का इलाज करा रही हैं। इसके बाद कदम की काफी आलोचना हुई। इसके बाद सोनाली के पति और फिल्म निर्माता गोल्डी बहल ने लोगों से आग्रह किया कि सोशल मीडिया के मंच पर सामग्री को शेयर करते वक्त अधिक जिम्मेदार होना चाहिए। गोल्डी ने सोशल मीडिया यूजर्स से कहा कि अफवाहों पर ना विश्वास करें और उसे फैलने भी ना दें। उन्होंने ट्वीट किया, मैं सभी से अपील करता हूं कि सोशल मीडिया का अधिक जिम्मेदारी से उपयोग करें। आइए हम ना अफवाहों में विश्वास करें और ना उन्हें फैलाएं। ऐसा करके हम अनावश्यक रूप से लोगों की भावनाओं को आहत नहीं करेंगे। सोनाली बेंद्रे जी के बारे में ये अफवाह थी। पिछले दो दिनों से मैं उनके बेहतर स्वास्थ्य और शीघ्र स्वस्थ होने की कामना कर रहा हूं। विधायक राम कदम को व्हाट्सएप पर एक मैसेज मिला था, जिसमें लिखा था, हिंदी और मराठी सिनेमा पर राज करने वाली और सबकी चहेती सोनाली बेंद्रे नहीं रही। इसे उन्होंने ट्वीट पर शेयर कर दिया, साथ ही उन्हें श्रद्धांजलि भी दे दी, जिससे वे ट्रोल हो गए। बाद में उन्होंने ट्वीट को डिलीट कर दिया और लिखा, सोनाली बेंद्रे के बारे में ये अफवाह थी। मैं उनकी अच्छी सेहत और स्वास्थ्य में जल्दी सुधार के लिए प्रार्थना करता हूँ। हाल ही में बीजेपी विधायक राम कदम ने एक और विवादित बयान दिया था, जिसके लिए उनकी काफी आलोचना हुई। उन्होंने युवाओं से कहा था कि अगर आपको लड़की पसंद है और आपके माँ-बाप को भी लड़की पसंद है तो लड़की को भगाने में मैं आपकी मदद करूंगा। हालांकि बाद में उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है।